नमसे दोस्तों, मैं हानी लाल वानी हानी की रसोई से आप सबी कर स्वागत करती हूँ आज मैं आप सब के लिए इंग्लिश स्टाइल मेडली इंज स्पॉंच केक के रशेपी लेकर आई हूँ बेसिकली ये केक एक्स बनता है बट मैं इसका एग्लिस वर्जन लेकर आई हूँ ये केक दिखने में जितना सुन्दर होता है खाने में उतना ही स्वाधिस और बनने में बहुत यासान तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें सबसे पहले इस केक के लिए मैंने यहाँ पर बटर लिया है आप बटर के जगे ऑईल का या घी का इस्तमाल भी कर सकते हैं बस दियान रिखिएगा बटर अगर आप ले रहे हैं तो वह रूम टैंपरेचर पर होना जाए इसमें मैं डाल रहे हूं आदा कप कंडेंस्ट मिल् कंडेंद न हो जाएं या लाइट और फ्लॉफी न हो जाएं अब इएक दम क्रीमी टेक्शर पे ना जाएं तब तक हम इसे फेट लेंगे यह दिखिए हमारा बटर अर गंडेंस्ट मिल्का मिक्षर बिलकुर अच्छे से वेल कंबाइन हो गया है प्लिकुर क्रीमी टेक्श सोड़ा या बेकिंग सोड़ा आप कह सकते हैं इन तीनों चीजों को अच्छे से मिक्स करके हम चान लेंगे ड्राइण गिडियेंट्स को चानना काफी जरूरी है इसे हमारे केक काफी light and fluffy बनते हैं अब इन सबी चीज़े को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे मैं हर बार बताती हूं इसे आप और मिक्स ना करें यानि इसे आप फेटे नहीं जस्ट हमें सब चीजे कंबाइन हो जाएं तब तक हमें इने मिक्स कर लेना है साथ ही इसी स्टेश पे आदर कब दूद डाल देंगे दूद एक सार पूरा ना डाले थोड़ा थोड़ा से डालते जाएं और इसे हम मिक्स करते जाएंगे और ध्यान रुखिएगा आप जो भी इंगिडिंस ले रहे हैं इंक्लूडिंग मिल्क सब कुछ रूम टेंपरिचर पी होना चाहिए विकास दूद अगर आप ठंडा ल बैटर है इसे बेक करने के लिए वैसे तो मेंद्लिंस के लिए 임kisam लेकिन लेकिन में नहीं जी तरही आप चाहिए थाउटी कटोड़ी ले सकते हैं सबसे पहले इसे हम गी या ओल लगा के इस तरीके से गा मेगे कर लिए हैं अब हमने जो बैटर बनाया है वो इसमें हम पोर कर देंगे और हमें इसे हाफ यानि आदा ही फिल करना है क्योंकि यह राइस होके अपना जो बैटर है यह पूरा उपर तका जाता है तो बस इसे हमने अच्छे से फिल कर दिया है चार से पांच पार इसे टाप कर देंगे ताकि जो भी air bubbles हो वो इसमें से निकल जाएं यह हमारे कप्स रेडी है बेक होने के लिए चलते हैं से बेक करने यहां बेकिंग के लिए मैंने एक पतीला औरेडी दस मिट के लिए गरम कर लिया है जब हमने बैटर बनाना स्टार्ट किया था तभी मैंने इसे लो फ दो अचैने इसे लिए अचैने लिए आप चाहें तो जो में बेक कर सकते हैं और बाकि बचा हुआए बैटर मैं स्कौइर के टीन ले लिया है चार इंच का उसमें डाल रही हूं तो जिनके बास अगर इस तरीके काप्स ना हों आप इसको डार्ट्ली डार्क लिए की तरह हम बेक कर लेते हैं कि लिए फिरिंट्स करीब अठारा मिनिट लगे हैं अठारा मिनिट में मेरी एजुकाप वाले केक्स हैं वो बिल्कुल अच्छी से बेक हो चुके हैं इस तरीके से आप एक तूद्पिक डाल के चैक कर लें तो यह देखिए तूद्पिक एकदम क्लीन है तो बस गैस पन करके इने हम निकाल लेते हैं पाच मिनिट के लिए इनकाई केक्स को हमने ठंडा होने दिया है और आप देख सकते हैं और लेडिस ने किनारे शोड़ दिये हैं हलका सा इस तरीके से आप नाइफ कुमा ले बहुत ही असानी से यह निकल आएगा देखिए बि इसको हम थोड़ा सा रिमूव कर देंगे ताकि यह लेवल में आ जाए और इसे आप खाकर देखिएगा यह आपको बहुत ही पसंद आएगा यह देखिए कितना सॉफ्ट है और टेस्ट में भी बहुत अल्टिमेट है मैं यह जो वनिला एसेंस डालना भूल गई थी बट व पान डाल के उसे डायल Secret कर लें और इसके साथ ही यह पर हमने थोड़ ऑसा डेस्केटेट को कोणनेट यानि नारिल का बुरादा लिया है तो आदा कब करीब मैंने नारिल का बुरादा लिया है अब एक हे केक ब्लाशन के को इस तरीके से हम जो जैं है या फिर जो क्रश और और पानगे लिओट में जबन 25 खamentosuri में डखे दिटा करने में के लिडले हैंड आहई YouTube विवह को अद्विक हैं डिप लिख गया के अपन यह जो अदिखिकेटीût कोकौनट हैे इस तरीके से आप डेसितेटेट कोकोनट में यह लिड़े questions और इसे आप इसी भी फ्लेवर में बना सकते हैं जो भी फ्लेवर आप पसंद करती हूं या आपके पास अवेलेबल हो तो देखे हमारे सारे मेडलीन्स या फिर इंग्लिश मॉफिन्स हमारे बन करके रेडी हो चुके हैं आप इसके उपर चाहे तो विपिंग क्रीम लगा के कर सकते हैं मैं इस तरीके से चैरी लगा करके इसे डेकोरेट कर रही हूं तो लीजे फ्रिंस त्यार है हमारे इंग्लिश स्टाइल मेडलीन से स्पॉंज केक देखे देखने में लग रहा है न बहुत ही प्यारे और जो स्कॉयर वाला केक था वो भी बेक होके देखे अस तर जैम है वो इस तरीके से पूरे केक पे फैला लेना है साथी टेसे किटेट कोकोनट डालेंगे अच्छे से हम उपर से और लास में डालेंगे एक चैरी यह देखिए देखने में लग रहा है न बहुत ही प्यारा और टेस्ट भी बहुत अमेजिंग है इसका तो मैं आपको किजेगा और यह देखिए मेडलीन भी मैं आपको कट करके दिखाती हूं और वाव देखा आपनी कितना बड़िया स्पॉंज है इसका तो इने ट्राइ करना तो बनता है तो बस आप इस रसेपी को च्राय किजेगा आपका फीडबैक शेर कीजेगा अगर आज की रसेपी प